श्रावण मास की पूर्णिमा को रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाता है। मूल रूप से राखी रक्षा सूत्र का त्यौहार है। संस्कृत के विद्वान कलानाथ शास्त्री ने इस त्यौहार का पौराणिक महत्व बताते हुए इसकी महत्ता भी बताई।
रक्षाबंधन का त्यौहार होता है राखी का, उसका प्रमुख कारण ये है कि बरसात के दिनों में पुत्रियाँ अपने पीहर जरूर रहती हैं। सावन में बहनें भाई के घर रहती हैं, इसलिए बहनें भाई के हाथ में रक्षाबंधन रक्षा सूत्र श्रावणी पूर्णिमा को बांधती हैं, इसलिए राखी का उत्सव प्रमुख हो गया है। मूलतः इसका कारण ये रहा, प्राचीन समय में इंद्र जब युद्ध करने जा रहा था तब ये कि इंद्र को कोई शस्त्र न लग जाए, इसलिए रक्षा के लिए क्या किया जाए, तो इंद्राणी ने सूत्र बांध दिया, एक डोरा बांध दिया हाथ में और उसको कहा कि ये तुम्हारा रक्षा सूत्र है। वह बांधा था श्रवण की पूर्णिमा को, श्रावण की पूर्णिमा को। इस दृष्टि से भी रक्षाबंधन तब से चल गया। तो इसलिए बहन भाई के हाथ में जो बांधती है वह भी रक्षाबंधन हो गया। किंतु मुख्यतः पुरोहित लोग, ब्राह्मण लोग अपने यजमानों के हाथ में बांधा करते थे, इसलिए वो मूलतः तो रक्षाबंधन का अर्थ वास्तव में ये है कि हम सब की रक्षा आप सब लोग करें।